ये पोहा कटलेट इतने लाजवाब होते हैं कि एक या दो खाने से पेट नहीं भरेगा और बच्छे भी इसे मांग कर खाएंगे हाई एब्रिवान वेल्कम बैक टू माई चानल आज की रेसिपी है पोहा कटलेट तो चलिए फिर शुरू करते हैं इसे बनाने के लिए मैंने लिये हैं दो आलू उबले हुए उसे अच्छे से मैश कर लिया है साथ ही इसमें एक कटोरी भीगा हुआ पोहा डाल लेंगे अब इसमें अपनी पसंद की कोई भी सबजी जो आप खाना पसंद करते हैं वो डाल सकते हैं मैंने यहाँ पर शिमला मिर्च और प्याज मटर और कॉन्स को बॉयल करके डाला है साथी इसमें हम डालेंगे बारी कटा हुआ हरा धनिया अब इसमें डालेंगे हम आदी छोटी चम्माच हल्दी आदी छोटी चम्माच लाल मिर्च पाउडर आदा छोटा चम्माच दनिया पाउडर एक चम्माच छोटा वाला नमक चाट मसाला और थोड़ा सा जीरा पाउडर अब इन सब को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे इस तरीके से तो अब हम इनके कटलेट बना लेते हैं इसके लिए सबसे पहले हम थोड़ा सा मिक्षिर अपने हाथ में लेके उसे गोल शेप देंगे और उसके बाद उसे हाथ से दबाकर कटलेट का शेप देंगे इस तरीके से अब कटलेट हमारे बिल्कुल तयार हैं तो इन्हें हम साइड में रख लेते हैं अब एक बोल लेंगे और उसमें हम आटा लेंगे और आटे के साथ हम इसमें थोड़ा सा नमक डाल लेंगे साथ ही इसमें हम डालेंगे ओरिगैनो और चिली फ्लेक्स आधा-ाधा चम्मच है ये और अब थोड़ा सा पानी डाल कर इन्हें migrant कर लेंगे अब दिरे-दिरे थोड़ा-थोड़ा पानी डाल कर हम इस तरीके से इसके के सलरी त्यार कर लेंगे अब जो गटलेट हमने बनाए हैं उसे इस सलरी में डालेंगे और इसके बाद हम इसे डालेंगे bread crumbs में मैंने दो bread को mixer में चला लिया था और अब इसे हम सबी जगा से coat कर लेंगे इस तरीके से तो cutlet हमारे ready है अब इन्हें हम fry कर लेते हैं तो तेल मैंने गरम कर लिया है साथ ही इसमें हम cutlet डालकर इन्हें अच्छे से fry कर लेंगे जब तक कि दोनों side से ये इस तरीके से golden brown नहीं हो जाते ये देखे तो हमारे cutlet एकदम तयार है गरम गरम इन्हें आप sauce के साथ चटनी के साथ सर्फ कर सकते हैं आप इन्हें बचों के टिफिन में भी दे सकते हैं आप इसे एक बार ज़रूर ट्राइ करिएगा ये बहुत क्रिस्पी होता है तो कैसी लगी ये वीडियो मुझे कॉमेंट सेक्षिन में ज़रूर बताईएगा अच्छे लगी है तो वीडियो को लाइक करे कॉमेंट करें और मेरे चानल को सब्सक्राइब करना ना भूलें बाबाई